Hey guys, very very good morning and welcome to my channel Indian Mom Kanchan. So guys, यहाँ पर उपमा बना रही हूँ। उपमा बनाने के लिए सबसे पहले सूजी भून रही हूँ। एक्चुअली आज समझ में नहीं आ रहा था कि क्या खाऊँ और एग्स खाने का मन नहीं कर रहा था, तो मैंने सोचा चलो उपमा बना लेती हूँ। वैसे उपमा भी बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है, अगर उसमें ज़्यादा वेजेस वगैरह डालो आप तो बहुत ज़्यादा हेल्दी बनता है उपमा भी। बट क्या है कि मेरे डाइट में उपमा नहीं है, मतलब इसी वजह से क्या कर सकती हूँ, ये चीट ही बोल सकती हूँ मैं इसे। बट फिर भी मैं हेल्दी तरीके से बना रही हूँ। वैसे सूजी भी बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है और उसमें फ़ाइबर भी बहुत ज़्यादा होता है, तो आपको बहुत देर तक फुल रखता है, आपको नीड नहीं रहती है खाने की ज़्यादा देर तक। तो इसी वजह से यहाँ पर वैसे बहुत हेल्दी तरीके से बना रही थी। थोड़ा सा घी डाल दिया है, वो भी गाय का घी डाला है, जैसे मैं बनाती हूँ वैसे ही। और उसमें मैंने ऐड किया है जीरा राई और फिर लंबा लंबा प्याज काट के डाल दिया है, कड़ी पत्ता डाला है, हरी मिर्च डाली है, उसके बाद क्या बोलते हैं, हाँ हल्दी डाली है और ये पिंक सॉल्ट डालूँगी अपना जो मैं यूज़ कर रही हूँ वो। और इसको अच्छे से भून लूँगी और फिर गर्म पानी ऐड करूँगी। गर्म पानी ऐड करने के बाद पिंक सॉल्ट ऐड करूँगी, सॉरी <laughs> और ये ज़्यादा ही गिर जाता है, फिर मैं उसमें और डाल देती हूँ वो कंटेनर में। और ये कंटेनर भरा हुआ है ना, तो इसी वजह से इसमें चम्मच भी नहीं जाता है, तो इसीलिए <laughs> वो वैसा करना पड़ता है। तो चलो इसमें एक चम्मच छोटा सा रख दूँगी अब। और अब पानी तो बॉईल हो चुका है, अब इसमें सूजी डालूंगी। आपके घर में गाजर है, गाजर डाल सकते हो, मटर डाल सकते हो, मतलब बहुत ज़्यादा हेल्दी बनता है वैसे उपमा नाश्ते में, तो इसीलिए यहाँ पर और थोड़ी सी क्वांटिटी में खाऊंगी, ज़्यादा नहीं खाऊंगी। बट पता नहीं आज मेरा एग्स खाने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था, नहीं तो नाश्ते में मेरे एग्स है, वाइट एग्स और सिक्स आलमंड्स। और वाइट एग्स भी ज़्यादा नहीं, थ्री वाइट एग्स ले सकते हो और सिक्स आलमंड, या आलमंड की जगह आप वॉलनट्स भी ले सकते हो, टू वॉलनट्स ले सकते हो। तो यहाँ पर मैं cleaning कर रही हूँ और cleaning हो जाने के बाद मैं निकालूंगी अपने प्लेट्स और ये धनिया पत्ता वगैरह भी ऐड कर दिया है ऊपर से। बस सबके लिए प्लेट्स निकालूंगी, उसके साथ साथ अपने लिए भी थोड़ी सी क्वांटिटी में प्लेट निकाल लूँगी और बस यहाँ पर नाश्ता कर लूँगी। और पता है इन्होंने पहले उपमा खाने के लिए मना किया था, मतलब उनको लगा था कि ये डाइट वाला बनाएगी और फिर हमें भी वही खाना पड़ेगा, तो इसी वजह से इन्होंने उपमा खाने के लिए मना कर दिया। फिर मैंने थोड़ा सा ज़्यादा ही क्वान्टिटी में बनाया तो इनको दे दिया, तो इन्होंने <laughs> इतने अच्छे से खाया, इनको पता ही नहीं चला कि उसमें घी डाला हुआ है या ऐसे मैंने अपना डाइट के जैसा बनाया हुआ है, कम घी डाल के और ये सब कुछ करके बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था। आप भी ट्राई करना, आपको भी अच्छा लगेगा। और ये देखो अदरक का मसाला ना मैंने बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में इस बार बना के रखा था, और ये इसकी थोड़ा सा मतलब ऐसे आ, क्या बोलते हैं, वो अदरक थोड़ा सा गीला होगा तो इसी वजह से थोड़े से ऐसे गोले टाइप में इसमें बन गए थे, तो इसीलिए मैंने अभी ये धूप में सुखाने के लिए डाल दिए हैं। तो ये यहाँ पर धूप में सूख रहा था, यहाँ पे ना छाव आ गई थी, इस वजह से थोड़ा सा आगे खसका दिया। और ये पौधे, और अद्विक दोबारा से गाड़ी चलाने लगा है। कल चार्ज की अद्विक ने पूरी गाड़ी। एक्चुअली जब ली थी ना तब पूरे दिन भर गाड़ी चलाता था, दिन भर गाड़ी चलाता था, और उसकी चार्जिंग ख़त्म हो गई थी। उसके बाद <laughs> गाने चल रहे हैं अभी। बंद करो बंद करो।
टिकटॉक के भी गाने हैं।
बंद करो बंद करो। हाँ हाँ हाँ। और अब चार्ज किए तो अभी दोबारा से दिन भर गाड़ी चलाएगा ये।
अब मैं गाड़ी गाड़ी में बैठ के कॉपीराइट दूँगा।
क्या?
कॉपीराइट दूँगा गाड़ी में।
गाड़ी पे बैठ के मतलब गाना चलाओगे और कॉपीराइट आएगा मेरे चैनल पे मतलब वीडियो पे।
हम्म।
हाँ? आपको अच्छा लगेगा।
नहीं
जाओ वहाँ पर लगा दो। चला रहे हो आप या वहाँ पर लगाना है?
चला रहा।
चला। गाइस रेडी हो चुकी हूँ बहुत जल्दी जल्दी रेडी हुई हूँ और अभी जा रही हूँ मैं हल्दी कुमकुम के लिए और ये वाली साड़ी पहने रेड कलर की। आपको दिखाऊँगी लुक बट बाद में जब उधर से आ जाऊँगी तब लुक दिखा दूँगी आपको। गाइज़ एक्चुअली यहाँ पर मराठी में बातें की थी हम लोगों ने बट आप लोग बोल रहे थे ना कि आप हिंदी में समझाया करो तो इस वजह से मैंने वॉइस ओवर करने का सोचा। तो यहाँ पर बहुत ही अच्छी रंगोली निकाली थी जब मैं वहाँ पर पहुँची हल्दी कुमकुम के लिए, उसने बहुत सुंदर रंगोली निकाली थी। और आपको बता दूँ, इसको छोटा बच्चा है, आपको बाद में दिखा दूँगी कि कितना छोटा बच्चा है, फिर भी बहुत ही अच्छे से डेकोरेट किया है घर और इतना अच्छे से वो हल्दी कुमकुम का प्रोग्राम रखा था। खुद भी अच्छे से रेडी हुई थी और उसके बाद डेकोरेट भी बहुत ही अच्छे से घर किया था और प्रोग्राम भी बहुत ही अच्छा लगा। तो इतना छोटा बच्चा होने के बाद भी इतना सब कुछ करना पॉसिबल रहा उसके लिए, वही बहुत ज़्यादा था। वो यहाँ पर decoration भी आपको इतना अच्छे से नहीं दिखा पाई, जल्दी जल्दी में थी मैं, क्योंकि दूसरे घर भी जाना था तो इसीलिए मतलब एक एक चीज़ आपको डिटेल में नहीं दिखा पाई थी। तो यहाँ पर देख लीजिए, थोड़ा सा कैमरा ज़्यादा ही हिल रहा है मेरा आज। तो चलिए अभी यहाँ पर हल्दी कुमकुम ले लेती हूँ और उसका क्यूट सा बेबी आपको दिखाती हूँ। ये है इसका क्यूट सा बेबी, बहुत ही सुंदर है और शैतान बहुत है, लेकिन वो उसको बहुत ज़्यादा परेशान करता है। उसके बाद दूसरे घर में आ गई हूँ, उसके पड़ोस में ही। तो यहाँ पर भी उन्होंने बहुत अच्छी रंगोली निकाली थी और मुझे रंगोली का तो ज़्यादा ही लगता है यार, क्योंकि मुझे रंगोली नहीं आती है ना, तो इसी वजह से मुझे रंगोली निकालते हैं तो बहुत मैं रंगोली को ही देखती रहती हूँ। देखो नेहा ने भी बहुत सुंदर रंगोली निकाली थी, यहाँ पर भी इन्होंने, ये दीदी ने बहुत सुंदर रंगोली निकाली और इन्होंने भी अपना घर बहुत ही अच्छे से सजाया था। तो चलिए अभी यहाँ पर भी हल्दी कुमकुम ले लेती हूँ और ये भी बहुत प्यारे लग रहा है दीदी। यहाँ का होने के बाद मैं डायरेक्ट घर गई। एक्चुअली इससे पहले दिन मैं जिस दीदी के यहाँ पे गई थी, ये वाली दीदी जिनकी पिंक साड़ी है, इनको आपने मेरे वीडियो में बहुत बार देखा होगा, इनके घर गई थी। तो यहाँ पर ना मैं ज़्यादा शूट नहीं कर पाई, मतलब शूट करना भूल ही गई थी, तो इसी वजह से मैंने सोचा चलो ये इस वीडियो में ही ऐड कर देती हूँ। इन, इन्होंने भी बहुत सुंदर रंगोली निकाली थी और उसके बाद इनकी तैयारी भी बहुत ही अच्छी की थी इन्होंने। और देखो रानो भी यहाँ पर ही मिल गई थी, श्रीकांत की वाइफ, उसको तो आप जानते ही होगे। रानो भी यहाँ पे ही मिल गई और इतने दिनों के बाद मैं आई थी यहाँ पे, तो हम लोग गपशप मारते हुए बैठ गए, तो इसी वजह से शूट ही नहीं करना हुआ, कुछ शूट करना भूल ही गई। फिर गप्पे मारते मारते फिर टाइम निकल गया। जाने के टाइम फिर ऐसे ही मैं उनको पोज देने के लिए बोल रही थी, जानबूझ के उनको लगा था फ़ोटो निकाल रही है, बट मैं वीडियो निकाल रही थी। और यहाँ पर अंदर बच्चे डांस कर रहे थे। एक्चुअली सबसे लास्ट हम लोग गए थे, उसके बाद बच्चों को ऐसा लगा कि सब लोग जाने वाले हैं तो फिर डांस कर लेते हैं। सबसे लास्ट में फिर इनका फ़ोटो सेशन हुआ, डांस कर रहे थे। ब्लू साड़ी वाली जो है वो उनकी बेटी है और बाकी तीन उनकी जेठानी की बेटियाँ हैं। चलिए गाइज़ आ गई हूँ घर पे। साड़ी पहनो, ये करो, वो करो और दो घर थे इसी वजह से आज साड़ी वगैरह पहन पाई और वो भी बहुत जल्दी जल्दी किया सब कुछ। अभी लुक दिखाती हूँ आपको, लुक कुछ खास नहीं है, मैं, मैंने बहुत जल्दी जल्दी किया बट आपको फिर भी दिखा देती हूँ फुल लुक।
मम्मा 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 बोल रही है क्या?
रेड साड़ी पहनी है, हाँ है ना उसमें, है उसमें देखो।
दिखाओ ना एक
और अद्विक तो बेर के लिए बेर बेर बेर, उस दिन भी बेर बेर ही चल रहा था उसका, उसको बहुत पसंद है। उसके पापा को बोलना पड़ेगा लाने के लिए।
वाह एक इतना है।
देखो मिल गया उसे बेर।
पर ये गंदा है।
नहीं गंदा नहीं, देखना ध्यान से, नहीं नहीं अच्छा है। तो चलिए लुक तो देख लिया आपने अभी। आ, मैं जाती हूँ, चेंज करती हूँ और खाना खाती हूँ क्योंकि अभी कैपेसिटी ख़त्म हो गई है मेरी और सुबह सुबह का ये सब कुछ बचा हुआ है, इसी वजह से टेंशन नहीं है। चलिए जल्दी से खाना खा लेती हूँ, ठीक है।
अब तो मैंने
गुड नाइट, घर सुबह मिलेंगे अब।
आ, मैं मुझे कुछ बोल दो।
हाँ
आ, आते बराबर मैंने एक बोर खा लिया।
बेर।
बेर जब बेर मतलब मराठी में बोर बोल रहा हूँ मैं।
हम्म।